हेलो बच्चों, आज हम CLASS-VIII में पार्ट सिक्स जो एक कविता है भगवान के डाकिए, इस कविता के संबंध में हम लोग जानेंगे कि इसका मीनिंग क्या है, कविता के माध्यम से कवि क्या कहना चाहते हैं, इन सभी तथ्यों को हम पढ़ने के बाद जानेंगे। और इस कविता के जो रचयिता हैं, कवि हैं, उनका नाम रामधारी सिंह दिनकर है। तो आइए हम पहले अनुच्छेद को पढ़ते हैं। पक्षी और बादल ये भगवान के डाकिए हैं। बच्चों, डाकिए का मतलब होता है पत्रवाहक या संदेशवाहक, जिसे कि हम लोग डाकिया कहते हैं, जो कि हमें पोस्ट ऑफिस से घर तक चिट्ठी पत्र पहुंचाने का काम करता है। जो एक महादेश से दूसरे महादेश को जाते हैं, हम तो समझ नहीं पाते हैं, मगर उनकी लाई चिट्ठियाँ पेड़ पौधे पानी और पहाड़ बाँचते हैं। महादेश का मतलब होता है बच्चों ढेर सारे देशों का समूह, यानी कि बहुत सारे देश मिलकर एक महादेश कहलाता है। तो वही कह रहा है जो एक महादेश से दूसरे महादेश को जाते हैं, हम तो समझ नहीं पाते हैं, मगर उनकी लाई चिट्ठियाँ पेड़ पौधे पानी और पहाड़ बाँचते हैं। बाँचना का मतलब होता है पढ़ना। तो इस फर्स्ट अनुच्छेद के माध्यम से, या फर्स्ट अनुच्छेद जो है वह हमारी पाठ्यपुस्तक बसंत से लिया गया है। और इस कविता के रचयिता का नाम पहले ही मैंने बताया है कि रामधारी सिंह दिनकर जी हैं। इस कविता में कवि पक्षी और बादल को भगवान के डाकिया बताए हैं, भगवान के डाकिए हैं बताया है। इस अनुच्छेद के माध्यम से कवि कहना चाहते हैं कि पक्षी और बादल भगवान के संदेश को पहुंचाने वाले डाकिए हैं। ये किसी देश की सीमा में बंध कर नहीं रहते हैं।
और ये एक देश से दूसरे महादेश तक चले जाते हैं, लेकिन हम मनुष्य इनके द्वारा लाई गई चिट्ठियों को नहीं समझ पाते हैं। जबकि पेड़ पौधे, पानी और पहाड़ जो है उसे वो समझ लेते हैं और पढ़ भी पाते हैं। पक्षी और बादल उससे प्रभावित होकर उनकी भाषा को अच्छी तरह समझते हैं। इसलिए प्रकृति द्वारा लाई गई जो संदेश है वह पेड़ पौधे, पहाड़ आदि अच्छी तरह पढ़ और समझ पाते हैं। चलिए अब दूसरे अनुच्छेद में चलते हैं। हम तो केवल यह आंकते हैं, आंकना मीन्स अनुमान लगाना, कि एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है। सुगंध का मतलब होता है बच्चों खुशबू, अच्छी महक। और वह सौरभ हवा में तैरते हुए, सौरभ मीन्स भी होता है सुगंध, खुशबू, और वह जो खुशबू है हवा में तैरते हुए, सुम स्विम करते हुए, हवा के माध्यम से उड़ते हुए पक्षियों की पाखों पर तिरता है, यानी पक्षियों की पंख पर तिरता मीन्स उसके साथ साथ चिपक कर उड़कर, और एक देश का भाप दूसरे देश में पानी बनकर गिरता है। तो इस अनुच्छेद के माध्यम से कवि यह कहना चाहते हैं कि हम पक्षी और बादल के संदेश को भले ही समझ और पढ़ नहीं पाते हों, पर इतना अनुमान अवश्य कर लेते हैं कि एक देश की धरती दूसरे देश को अपने प्यार प्रेम का संदेश भेजती है, जिसका माध्यम पक्षी और बादल होते हैं। हमें कभी-कभी ऐसा लगता है कि हवा में उड़ते हुए पक्षियों के पंख के माध्यम से, पंख के माध्यम से हवा में सुगंध तैर कर एक देश से दूसरे देश, या जो है एक देश से तैरकर दूसरे देश या महादेश तक पहुँच जाती है, क्योंकि प्रकृति भी किसी देश के साथ भेदभाव नहीं करती है। वह भौगोलिक बंधनों को स्वीकार नहीं करती है कि यह हमारा देश का बादल है, दूसरे देश में नहीं जाएगा बरसने, यह उस देश का वह हवा है, मेरे देश में बहने नहीं आएगा। ऐसी बंधन वह भौगोलिक बंधन वह स्वीकार नहीं करती है।
यही कारण है कि एक देश का बादल दूसरे देश में जाकर बरस जाती है, क्योंकि वर्षा देश सीमा का बंधन नहीं मानती है। इसलिए कह रहा है बच्चों, और एक देश का भाप दूसरे देश में पानी बनकर गिरता है, जो कि एक देश की जो वर्षा है वह देश सीमा की बंधन नहीं मानता है, वह कहीं भी जाकर बरसना शुरू कर देता है। तो बच्चों, आप इस कविता के मीनिंग को अच्छी तरह समझ गए होंगे। धन्यवाद।